कल्पना कीजिए एक ऐसे समाज की, एक ऐसे देश की जहां पर औरतों को पढ़ने का अधिकार नहीं है। क्या ये संभव हो सकता है जहां पर औरतें ना पढ़ें, सिर्फ पुरुष पढ़ें और हमारा देश विकसित हो जाए? आज हम बात कर रहे हैं देशभक्त वीरांगना सावित्रीबाई फुले जी की। सावित्रीबाई ज्योतिराव फुले भारत की प्रथम महिला शिक्षिका, समाज सुधारिका एवं मराठी कवित्री थी। उन्होंने अपने पति ज्योतिराव गोविंदराव फुले के साथ मिलकर स्त्री अधिकारों एवं शिक्षा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य किए। उन्हें आधुनिक मराठी काव्य का अग्रदूत माना जाता है। केवल नौ साल की उम्र में सावित्रीबाई फुले का विवाह हुआ। ये उस समय की बात हो रही है जब बाल विवाह एक कुप्रथा के रूप में समाज में पूरी तरह से फैली हुई थी। जब उनका विवाह हुआ तब वे अनपढ़ थी। उनके पति ज्योतिबा फुले भी तीसरी कक्षा तक ही पढ़े थे। जिस दौर में सावित्रीबाई फुले पढ़ने का सपना देख रही थी, उस दौर में अस्पृश्यता, छुआछूत, भेदभाव जैसी कुरीतियां चरम सीमा पर थी। एक दिन सावित्री अंग्रेजी की किसी किताब के पन्ने पलट रही थी, तभी उनके पिताजी ने देख लिया। वे दौड़कर आए और उनके हाथ से किताब छीनकर घर से बाहर फेंक दी, क्योंकि ये समझा जाता था कि शिक्षा का हक केवल उच्च जाति के पुरुषों को ही था। दलित और महिलाओं के लिए शिक्षा ग्रहण करना पाप था। बस उसी दिन से सावित्रीबाई फुले जी उस किताब को वापस लाकर यह प्रण कर बैठी कि कुछ भी हो जाए, वे एक दिन पढ़ना लिखना जरूर सीखेंगी। अपनी इसी दृढ़ इच्छा शक्ति और लगन से उन्होंने खुद पढ़कर अपने पति के साथ मिलकर लड़कियों के लिए अठारह स्कूल खोले। जब भी सावित्रीबाई फुले जी स्कूल जाती थी तो लोग उन पर पत्थर और गोबर फेंक दिया करते थे। ऐसा हर रोज होता था, लेकिन वे पीछे नहीं हटी। उन्होंने इसका हल भी ढूंढ निकाला, क्योंकि जहाँ पर समस्याएं होती हैं वहाँ पर हल भी साथ-साथ मिल ही जाते हैं। वे अपने साथ एक और साड़ी लेकर जाने लगी। आधुनिक मराठी काव्य की अग्रदूत सावित्रीबाई फुले ने अपनी कविताओं और लेखों से हमेशा सामाजिक चेतना लाने का प्रयास किया। सावित्रीबाई फुले इस देश की पहली महिला शिक्षिका होने के साथ-साथ समाज के वंचित तबके, खासकर स्त्रियों और दलितों के अधिकारों के लिए संघर्ष करने के लिए हमेशा याद की जाएंगी। सोचिए, यदि आधी आबादी को अपने अधिकारों के बारे में पता ही न होता तो स्वतंत्रता संग्राम की सफलता और असफलता तो बहुत दूर की बात है, इसकी शुरुआत करने में भी बड़ी दिक्कत आती। अगर सावित्रीबाई फुले ने महिला शिक्षा की बात नहीं की होती या महिला उत्थान का कोई काम नहीं किया होता तो शायद आधी आबादी आज़ादी का अलख जगाने में सक्रिय रूप से भागीदार नहीं बन पाती। यह महिला शिक्षा में सावित्रीबाई फुले के प्रयासों का ही परिणाम था कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया।
हम नमन करते हैं सावित्रीबाई फुले जी को और हमें इनके जैसा बनना है। जय हिंद, जय भारत।